हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो माई चैनल आज मैं बना रही हूँ अंडा पराठा जो बनाने में बहुत ही सिंपल है बहुत इजी है इसे आप कभी भी बना सकते हैं एक स्लवर के लिए अंडा पराठा एक बहुत अच्छा उप्सन होता है ब्रेकफास्ट का मेरी रेसिपी विगनर्स के लिए है जो कि आसानी से अंडा पराठा बना सकते हैं अंडा पराठा के लिए मैंने लिया है अंडा आठा गुता हुआ थोड़ा सा चीज नमक यहां पर मैंने प्यास अरणी मेर्च टमाटर और धनिया चौप करके रखा है औल चाहिए हमें पराठे सेखने के लिए सबसे पहले हमें अंडे को तोड़ना है एक पराठा बनाने के लिए दो अंडे सही है दो अंडे से अच्छे से एक पराठा बन सकता है यह दिखिया मैंने यहां पर अंडा तोड़ लिया अब मैं इसमें मिलाओंगी नमक यह नमक मिलाया मैंने हरी मेज थोड़ा आधा प्याज थोड़े टमाटर धनिया पत्ति यह अच्छे से मिला लेना है हमें अच्छे से फेट लेना है यह देखिए अंडा अच्छे से फेट चुका है अब हम बनाएंगे पराठा पराठा अपने किसी भी मन पसंद शेप का बन सकते हो बस लेयर के लिए हमें ध्यान रखना है कि मैं उसमें लेयर आनीचाहिए इसके लिए मैं यहां पर यहां पर बना रहे हूं यह इस तरह से और लगा लेंगे हम पहले रोटी नजगे अच्छे से ओईल लगा के इसे हम बेलेंगे ताकि सिखने के बाद इसमें अच्छे से लेयर निकले यह देखिए इस तरह से यह पराठा बेल लिया मैंने यह देखिए इस तरह से तवा गरम हो गया गया इस पर पराठा डालना है यह देखिए पराठा मैंने डाल दिया है तवे पर एक तरब से सिखने के बाद यह फूलने लगा है पलट देंगे हम इसे गैस का फ्लेम अभी तेज रखेंगे हम दोनों तरब से बराबर सेख लेंगे हम सिखने के बाद इसके परत खुलने लगते हैं यह देखिए साधानी से हमें इसके परत को अलग करना है आप इसके लिए चिम्टे से से हेलप ले सकते हैं अब इसमें डालोंगे मैं अंडे का मिक्सर से कीक अपस करेंड़ अए श्सार्यार डाली बंद कर देंगे हम इसे, यह देखिए, साउधानी से पलट लेंगे हम, और लगा, यह देखिए, सिख गया है पराठा हमारा, और लगा लेंगे हम दोनों तरफ इसके, ओल या बटर जो भी आप पसंद करते हों, आप इसे लगा के, दोनों तरफ गैस का फ्लेम कम करके, सेख लेंगे बराबर से, अंडा अंदर से पकके, फ्लपी हो रहा है, और लगा लेंगे मच्छे से, यह देखिए, और लगा के, आप बटर भी लगा सकते हैं, और लगा के, हमने दोनों तरफ से बराबर सेखना है इसे, अंडा पराठे की बीदर सेट हो चुका है, पराठा का भी प्लपी हो गया है, उलट पलट के हमें सेख लेना है दोनों तरफ से, गोल्डन ब्राउन, यह सिग गया है पराठा हमारा, अब मैं इसे निकाल दूंगी, यह रेडी हो चुका है, यह देखिए, हमारा पराठा बिल्कुल रेडी हो गया है, सर्ब के लिए, हम इसे ऐसे भी सर्ब कर सकते हैं, और काट के भी सर्ब कर सकते हैं, यह इस तरह से काट लिया है मैंने, यह आप अंदर से देख सकते हैं, कितना फ्लपी है, अब आप इसे मन पसंद चटनी सॉस के साथ सर्ब करिए, इस तरह से सर्ब कर लेंगे हम पराठे को, अपनी मन पसं तो प्लीज लाइक करें सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को